कि अलो गाइस वेलकर डूं केंडरी क्लासिस बूर्ड पेपर तो हो चुके कुछ पेपर बचे लेक्रोनिक्स फगरा मेरे कहल से तो वो तो मैचक का पर बचाह था सब लोगों ने मरे काल से अच्छा दिया होंगा अइसा लगता है तो बहुत पर बहुतर प्रैक्टीस अच्छी होते तो करने के लिए कि प्रॉब्लम ने बद थोड़ी बहुत वहां पर क्या था मतलब अधना ज्यादा था तो अब बहुत सब्सक्राइब करना है अपने पास बहुत काम है क्योंकि उसलिए बहुत फास्ट रिविजन करना है अपनको और इसका सेलबस क्या है और कैसे कैसे प्रिपेरेशन करनी है वह आपको माई मेरी दरब से यह कर दूंगा तो यहां पर सबसे पहले देखो सबसे पहले में सीटी तो मैट्स सबसे पहले एक्जाम डेट है थर्टी एप्रेल को ठीक है फस्ट बैच मतलब 13 एपरिल को PCM का पेपर है तो यहां पर देख कोशन 11th grade के रहते और 40 कोशन 12th grade के रहते तो 40 कोशन जो है इच कोशन carry on 2 marks रहेंगे तो इसमें कोई negative marking नहीं रहती है तो बस अपनको ध्यान देना है कि syllabus max सबसे ज्यादा important days में क्योंकि physics chemistry 50 marks रहेंगा 50-50 तो उसमें एक इच कोशन अगर आप करते हो तो वहां पर 1 mark मिलेग तो उसलिए best है कि आपनको maths अच्छे सी practice करनी है मेरे खाल से अगर बोड अच्छा जाता है तो मेरे खाल से लगता है कि CET बहुत आच्छा जाएंगा जो same syllabus है जो बोड का syllabus था यहां पे थोड़ा बहुत 11th के chapter अपने को cover करने पड़ेंगा और time भी बहुत कम है उसलिए अ सबकुछ चाल करना है और मैं भी मेरे भी classes यहां पर start करूंगा CET के मेरे खाल से next two days में चलो हो जाएंगे आपको date भी confirm कर दूँगा और yearly question paper थोड़े अच्छे से solve किये तो आपको easy हो जाएंगा कोई tension नहीं तो सबसे main बात चलती है अपना April 30th को paper है ठीक है तो यहां पर pattern क्या पता है आपको pattern तो अलड़ी पता है तो 40 questions रहेंगे 12th के और 20 20 sorry 10 questions रहेंगे अपने को इसके 11th के तो 11th के each question carry on 2 marks तो total किते 10 marks हो जाएंगे और यहां पर total 40 questions रहेंदे each question carry on 2 marks मतलब total 80 marks हो जाएंगे तो 12th का बहुत important है 12th जो अपना अभी हो चुका है उसको थोड़ा सा और अच्छा सा revision कर लेना है और अच्छे से चोटे-चोटे topic और shortcut थोड़ा बहुत अच्छे से देख trigonometric of function compound angle sign factorization ठीक है trigonometric function मतलब basic formula अपने जैसा sine by cos tan और उसके angles और उसके बाद आते हैं तो sine square theta plus cos square theta वाले proof करने थोड़े बहुत ऐसे questions रहेंगे factorization में c plus d वाले questions रहेंगे ठीक है और state line state line में आपको distance between two points और उसके बाद आपको slope आएंगा area of triangle और internally externally यह सबको state line में आ जाएंगा perpendicular parallel यह बहुत इसे हैं तो यहाँ पर circle और conic section चीक है तो मेरे खाल से लगता है कि यह थोड़े chapter आपको यह chapter पे ज्यादा फोकुस करनी चाहिए क्योंकि यह chapter में हर chapter में सबको अच्छे से question निकलेंगे मेरे खाल से circle conic section और relation and function यह भी chapter easy उतना कुछ stuff नहीं और उसके बाद probability है और sequence and series sequence and series में APGP HP important है ठीक है 11 के मैं रिकाल से इतनी topic है ज्यादा नहीं है सबसे पहले state line उसके बाद circle conic section relation and function probability एक है और sequence and series and factorization trigonimitical formation से ठीक है तो 11 का ज्यादा syllabus में 11 का बहुत कम syllabus है और chapter भी थोड़े कम है बहुत कम chapter है तो state line, circle, conic section, parabola, hyperbola, ellipse इसमें आ जाएगा circle भी easy हो जाएगा ठीक है 12 का तो आपको पता है portion mathematical logic, matrices, inverse trigonometric function, pair of state line, vector, 3D, line, plane, linear programming, continuity, differentiation, application of derivatives, integration, definite integration, applications of integration, differential equation, उसके बाद probability and distribution of a है उसके बाद Bernoulli trailer है उसके बाद binomial distribution binomial distribution तो मेरे खाल से लगता है कि आप 13th April मतलब अपनी को बहुत कम टाइम है उसलिए सबसे पहले आप उनको 12 एक बार revise करना है उसके साथ-साथ 11 के topic को तोड़ा ध्यान देना है 11 के topic भी अपने पास बहुत easy है इग्नोमेटी के topic है उसे formula based questions रहेंगे formula एच्चे से पढ़ना है ठीक है और यहां पर एक बात है और मैं भी सब्सक्राइब करने ज़रूरी है ठीक है topic आपको थोड़ा बहुत सेल्बस को रिवाइस करना है सेल्बस की बार topic जो है क्या क्या topic में chapter में क्या क्या पूरा देखना है उसके साथ-साथ MCQ की ज्याधा practice होनी अगर आपका board का अच्छा preparation करे होते तो आपको यहां पर problem नहीं आएगा उतना क्यूंकि आपने board अच्छा किया है तो कोई परिशान नहीं हो थी क्यूंकि उसमें से ज्याधा questions cover होते क्यूंकि आपने topic cover रहता है topic अगर cover रहने से क्या होता है क्यूंकि आपनको MCQ थोड़े बहुत ज्याधा practice करने पो थे मुझे लगता कि MCQ बहुत negative marking नहीं रहेगी अच्छे अच्छे इजी chapter आपको अच्छे से पढ़ना है बस आपको थोड़ा बहुत यहां पर टेंशन होंगा 11th के chapter का आपने 11th के chapter बहुत दिन पहले पढ़े होंगे तो उसको अच्छे से revise कर लो थोड़ा क्यूंकि 12th का आपको यहां पर board paper होने के कार कर लो जो भी MCQ है board paper पहले clear कर लो board के जो test book के उसको clear कर लो उसके बाद जाते है कि NCRT उसके बाद चलते है अपन MCQ वाले question पर try करना आपको target मिलेगा अरियंत मिलेगा उसमें से questions रहेंगे या yearly question paper ज्यादा से ज्यादा focus करना yearly question paper अगर आप करते हो तो मेरे काल से per chapter के minimum yearly question सब मिलके try कर लेना क्योंकि उस question को अगर ज्यादा focus कर तो आपको paper दिने में problem नहीं हो जाएगा तो 11 के पहले topic अच्छे से cover कर लो अगर topic होने के बाद उसके board के question paper, board के test book है उसको पहले solve कर लो अच्छे से उसको solve करने के बाद फिर इसी के उपर MCQ पहले करना है पहले MCQ नहीं करना है पहले अपनको बस इसके थोड़े बहुत MCQ करने के पहले अपन को इस chapter के board level के question पहले perfect करना है क्योंकि वो topic अगर perfect होता है तब अपन MCQ easily कर सकते मेरे गाल से लगता है कि बहुत time कम है उसके लिए student सोड़ा बहुत अच्छी मैनत करो और अच्छा सा ये करो तो आपको अच्छा सा government college मिल जाएगा और अच्छे अच्छे college मिल सकते कर अपनी अच्छे preparation किया है तो ठीक है और मुझे नहीं लगता कि sir MSCT से अच्छे college बहुत अच्छे college मिल महारास्टा में बहुत सारे अच्छे college है top 10 में ठीक है जैसे COP ले लो या अमरावती government college ले लो हर जगा बड़े-बड़े college से ऐसा tension नहीं ले बस आपको just कुछ भी करके match पे अच्छा score करना है match में score मेरा support रहेगा मैं regularly आपको CT के classes चालू कर दूँगा my data will confirm you but उसमें सबसे ज्यादा main बात है 13 April को याद रखो और जल्दी preparation अपना चालू कर दो क्योंकि total अपने पास क्या है total 100 marks है और 50 questions है 50 questions मतलब आपको A-B question नहीं चूटना चाहिए उसमें स से और अच्छे से preparation करना है जैसे board का किया उसको अच्छे से ध्यान दो एक बार उसको revise करो उसके बाद हर चीज़ पर MCQ करना ज़रूरी है तो टेंशन ने लेना है revision फटाफट चालू कर दो अगर आपके paper हो चुके हो के जिनका IT वगरा electronic कुछ होंगा तो पहले complete होने के बा तो साथ तारीक के पहले कल एक दीन है कल जल्दी से घल जड़ी जिसने नहीं बार होंगा तो भी और सीटी का फाउंब भर दो जल्दी ठीक है तो कि यह बार बहुत जल्दी है सीटी और आपने पास टाइम भी बहुत काम है उसके साथ साथ एपरेल पांच को 5 से अपने JEE क भी पेपर से तो उसलिए आप को दोनों का प्रिपेरिशन मिलता है तो कि अप्रेल 5 बोले तो एप्रेल 5 वहात कम टाइम है उसमें जबली करना पड़ेंगा उसके साथ चीटीबी करना पड़ेंगा अगर जो बंदा सीटीप जयादा फॉकस करते है तो CD पर focus करो जिनको JBB देना तो JPP भी focus करो तो मेरे खाल से लगता है कि जिनको CD देना जैसा perfectly board अगर आपने अच्छा से किया तो board पर question और एक बार revise कर लो और 11 के topic को अच्छा से revise कर लो अगर आपको यह वीडियो पसंद आता है तो like करो save करो and subscribe करो thank you